भाई लोगों बहुत confusion है, मालब बहुत से हिंदी actors, मालब main lead में भी हिंदी actor है, उसके बाद main villain है, उसमें पूरी movie जो इंडिया में cast करी गई है, और पूरी casting ही उसकी सिर्फ Indian actors की है, लेकिन ये movie as Hollywood release करी जा रही है, भाई, बहुत भसर है, भाई सब monkey man movie का trailer आ चुका है, जिस उसने movie को खुद redirection भी दिया है, story भी खुद लिखी है, और भाई साब screenplay यानि main lead पर जो hero का गाम करने movie खुदी है, और movie कोई छोटी मोटी लुली पुच्चु नहीं है, भाई, full action movie है, जो by god, अगर आपने जॉन विक देखी है, तो ये full उसको टक कर दे रही है, और नहीं आ रहा है, लेकिन भाई, देव पटेल की ये movie जो netflix पर रिलीज हो जाई कव, पांच अपरेल को, इस movie में 300 कुरोन के budget में भाई, ऐसी ऐसी चीजे हमें full realistic base पर देखने को मिलने वाली है, जो by god, एक बार के लिए yes, ना कि Bollywood का नाम यूज करके, Hollywood का नाम यूज करके internationally रिलीज होने वाली है, और इसमें action जो पेल के मिलने वाला है, क्योंकि भाई साथ साथ जान विक, यानि कियानू रीव्स की आत्मा परचाई हमें देखते नजर आ रही है, किस पे देव पटेल पे जो फुल एंगर लुक में है, monkey man का concept बड़ा ही जबरदस्थ है, white monkey का जो relation है, वो अपने main character से देखने को मिलना है, जो उसकी power को मनलग एक बार के लिए silent है, लेकिन जब ये उंकर हो जाता है, तो बहुत ही danger हो जाता है, और यस देव पटेल हमें टेलर में पुरा danger होते हैं, जो एक बार के लिए normal guy है, जो बिलकुल काम कर रहा है, अपनी job के लिए भी मांग रहा है, कि यस मुझे काम दे दो, कोई भी दे दो, मैं कर लूँगा, लेकिन दूसरी तरफ भाई साब वो एक रिंग के अखाडे में ही जाते ही, मास्क लगा कर जो भैंकर लडाई करते नजरा रहा है, भाई मुंबई में ऐसा action, वो भी full, skillful, unexpected था और ये movie भाई से इलाके पर ये derivate करी जा रही है, दूसरा movie के जो notes है भाई वो दमदार है, मालब graph एकदम से high जा रहा है, then नीचे आ रहा है, एक बार के लिए pace slow जा रहा है, then why place बहुत high जा रहा है, high pace कहां पर जा रहा है, भाई action के टाइम पर, चाहे रिंग में fight के मामले में ले लो, व गोरिल्ला की तरह अपने छाती पर हाट पीटने के ले लो, या फिर वो combat scene आप kitchen वाला ले लीजिए, जो जो पर दस लग रहा है, दूसरा music and bgm का जो सांदार इस्तमाल किया है, यानि हनुमान movie अगर हम देखें, जो बहुत छोटे बजटों बनाए गई गई है, भाई सब अगर हिंदी audience, यानि इंडियन audience को पकड़ना है, तो भाई ऐसे concept आपको डालने पड़ेंगे, जो उसको सीधे connect करेंगे, और कहीं न कहीं हमें भाई साब बजरंग बली का भी connection महां से देखने को मिल जाएगा, और जब ये connection देखने को मिल जाएगा, तो movie automatically hit हो ही जानी है, दूसरा music and dgm की बात करें तो solid है बाई, बिल्कुल solid है, क्योंकि ऐसे darker action thriller movie में भाई साब high energy वाले music चाहिए, और पंजावी music वो भी जबर्दस्त high energy देखे जाएगा, तो ये concept भी जबर्दस बैठते नजर आ रहा है, जो movie की theme को बहुत ज़्यादा darker, बहुत ज़्यादा action बहुत ज़्यादा thrill देखे जा रहा है, और कहीं न गहीं, देव पटिल भाई, animal movie से, यानि संदी प्रेटी वांगा से inspire हुए है, क्योंकि वैसा पूरा concept जो है, पंजावी music के दम पर चला है, animal में, और वही चीज हमें यहाँ देखने को मिलने तो भाई, violence and action भढ़के मिलन से जानते हैं, तो movie का weight है, अगर आपने trailer नहीं देखा है, तो जाके trailer देखो, क्योंकि बहुत awesome trailer है